हे स्टुडेंट वेलकम उन से गैंड बच्चो आज की इस वाले वीडियो में हम लोग एक्सर से 7.4 का थर्ड नंबर करेंगे बिल्गुल सिंपल सा क्या रहा है ना कि मेक 5 more such pairs and put appropriate sign यानि कि जैसा आपने यहाँ पर आपको pair दिया गया था और आपने sign लगाना सीखा कि कौन सा नंबर बड़ा है कौन सा छोटा है यह मैंने आपको वहाँ पर डीटेल में समझाया है तो आपको कुछ नहीं करना यहाँ पर जिस टैप से fraction दिये गहा है न इसी लगा देना है तो आप अलग से भी fraction बना सकते हो या फिर आपके बूग में दिया वही फ्रेक्सिन बना सकते हो या आपके teacher जो कर आए वो भी कर सकते हो लेकिन यहां पर मैं क्या करता हूं यह जो हमारा जो book में दिया रहा है वही करो, आप अपने मन से कुछ भी बना सकते हो, जैसे मैंने इसको मना दिया, 13 by 26 और 15 by 26, तो बड़ा कौन सा होगा हमारा, 15 by 26 भी होगा, तो जो sign रहेगा हमारा, इधर ही लगे रहेगा, उसी तरीके से यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ, 14 by, 1 by 14, औ हम लोग किसको बड़ा माने, किसको छोटा माने, देख करके पता लगाने का trick मैं आपको यहाँ पर समझाई दिया था, यह चौकलेट का example देख करके, बागी जो अगला question नवारा रहा है किना question 4, उसमें आप और detail में समझोगे, विकास यहाँ पर बहुत सारे आपको examples दिये हो, तो मानलो, इसको मैं 24 भी बना सकता हूँ, जरूरी नहीं कि denominator से numerator क्या हो, छोटा ही हो, बड़ा भी आप ले सकते हो, तो इसको मैं 24 या 34 ले ले लेता हूँ, 22 का use इधर क्या हो, यहाँ थीरी का कर देता हूँ, तो 15 में से 34 चोटा होगा, 15 में से 35 क्या होगा, बड़ा हो बस इसी तरीके से, यहाँ पर भी आपको अलग लग है, तो यहाँ पर कुछ ऐसा नंबर बनाना था कि denominator हमारा अलग है, लेकि numerator सेम हो, क्योंकि यहाँ पहले जो नंबर था, वहाँ पर भी देखो numerator सेम था, थिरी थिरी, और denominator क्या था, अलग अलग था, तो यहाँ पर कुछ नंबर लिख सकता है, यहाँ पर 27 लिख दिया, लेकिन numerator क्या हमारा सेम है, तो हम जानते क्या है, कि जो भी अगर numerator सेम रहता है, तो जिसका भी denominator छोटा है, वही fraction क्या होगा, बड़ा होगा, तो इस तरीके साब को अपने मन से को भी fraction बना ले नहीं, question number 3 में, और यहाँ आप question number 4 वाले वीडियो में पहुच जाओगे, thank you for watching.